महाराष्ट्र की राजनीति में जब से अजित पवार ने अपने चाचा और अपने पार्टी के सुप्रीमो शरद पवार को धोखा दिया है, तब से इस बात को लेकर के देश के तमाम पार्टियों में चर्चा तेज हो गई है और सभी पार्टियाँ अपने विधायकों और सांसदों से मीटिंग्स कर रही हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तो अपने विधायकों और सांसदों से फेस टू फेस मीटिंग की और एक के बाद एक तमाम विधायकों और सांसदों से इस बात को लेकर के अपनी उनकी निष्ठा परखनी चाहिए कि क्या अभी भी विधायक उनके पक्ष में बने हुए हैं या अंदर खाने से कुछ दूसरा ही माजरा चल रहा है। फिलहाल इन सब के बाद देश की कई पार्टियों में विद्रोह की खबरें आ रही हैं और लगातार भाजपा इस बात को लेकर प्रयासरत है कि 2024 के चुनावों से पहले अधिक से अधिक विधायक या सांसद उससे जुड़ सकें और विपक्ष को कमजोर किया जा सके। बता दें कि इसको लेकर के अब एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। खबर महाराष्ट्र से है। जिस तरह से पहले महाराष्ट्र के विपक्षी दलों में सबसे बड़ी पार्टी एनसीपी थी, यानी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, जिसके पास कुल मिलाकर के तिरपन विधायक थे। नौ विधायकों के जाने के बाद अब उनके पास मात्र चौवालीस विधायक रह गए हैं। अब इन चौवालीस विधायकों में कांग्रेस के पास 45 विधायक हैं। कहने का मतलब साफ है कि अब बहुमत एनसीपी के पास नहीं बल्कि कांग्रेस के पास है। कांग्रेस महाराष्ट्र की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी बन चुकी है, लेकिन अब इस विपक्षी पार्टी के अंदर भी सेंधमारी की खबरें आ रही हैं। दरअसल ऐसा माहौल बनाया जा रहा है या फिर इस बात को लेकर लगातार चर्चा चल रही है कि महाराष्ट्र में बगावत के बाद अब कांग्रेस की भी पार्टी का विखंडन होने वाला है। विपक्षी दल इसको लेकर खूब माहौल बना रहे थे। इसी बीच अब कांग्रेस को लेकर के भी एक बड़ा दावा खड़ा हो गया है। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बीजेपी के सूत्रों ने दावा किया है कि एमवीए की आखिरी बची पार्टी कांग्रेस में भी सेंध लग सकती है। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस के दो बड़े नेता बीजेपी के संपर्क में हैं और आने वाले दिनों में कुछ बड़ी बातों का खुलासा भी हो सकता है। लेकिन इस बात को लेकर के कांग्रेस ने तमाम अटकलों को खारिज कर दिया है। हालाँकि कांग्रेस इस बात से सशंकित जरूर है कि आने वाले समय में कुछ बड़ा हो सकता है। इसको लेकर के महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री पृथ्वीराज चौहान ने हाल ही में कहा था कि बीजेपी की तरफ से पहले भी कांग्रेस को तोड़ने की हर संभव कोशिश की गई थी, लेकिन दो तिहाई के लिए तीस विधायकों को तोड़ना पड़ेगा, जो कि आसान बात नहीं है। बता दें कि आखिरकार ये दो तिहाई का माजरा कुछ इस तरह से है कि कभी भी कोई छिटपुट विधायक एक या दो की संख्या में पार्टी से बगावत नहीं कर सकता है और अगर करता भी है तो उसका कोई विशेष फायदा नहीं निकलता है, क्योंकि संसद का यह रूल है, विधानसभा का यह नियम है कि कभी भी विधायक या सांसद अगर बागी होते हैं, अपना समर्थन दूसरे पार्टी को देना चाहते हैं, तो उन्हें कम से कम पार्टी के कुल विधायकों या सांसदों का दो तिहाई अपने साथ रख करके तब विधायक वे अपना बागी रुख अख्तियार कर सकते हैं, वरना उनके संसदीय विधानसभा सदस्यता समाप्त हो जाएगी और पार्टी के पास ऐसा करने का पूर्ण अधिकार होता है। अब इस बात को लेकर के लगातार चर्चा है और चर्चाओं के बीच में भाजपा तमाम अटकलों को हवा दे रही है ताकि उसकी शक्तिशाली रणनीति एक बार फिर से जमीनी हकीकत बनने में सफल हो पाए। फिलहाल इस पर हमारी नज़र बनी हुई है। देश और दुनिया की तमाम अन्य खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।